तेल के दामों से राहत मिल सकती है। खाद्य आपूर्ति और उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय ने खाने के तेल बनाने वाली कंपनियों से खाने के तेल के दामों में कटौती करने के लिए कहा है। मंत्रालय का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में दामों में कटौती के बावजूद भी पैक्ड खाने के दामों के तेल के दामों में उतनी कमी नहीं आई है।
जी हाँ, अब महंगे खाने के तेल के दामों में राहत मिलेंगी, क्योंकि सरकार ने कंपनियों को दाम घटाने के लिए निर्देश दिया है। सरकार ने सेल्वेंट एक्सट्रैक्ट्स एसोसिएशन के सदस्यों से खाने के तेल के एमआरपी में कटौती करने का कहा, जिससे उपभोक्ताओं को राहत दी जा सके। सरकार का मानना है कि मौजूदा समय में घरेलू बाजार में खाने के तेल के दाम बहुत ज्यादा है। फूड मिनिस्ट्री का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में पाम ऑयल, सोयाबीन और सनफ्लावर ऑयल के दामों में भारी कमी आई है, तो सरसों, ग्राउंडनट और सोयाबीन के प्रोडक्ट में जबरदस्त उछाल इस सीजन में देखने को मिला है। भारत पाम ऑयल का बड़ा आयात देश है। अपने खपत का छप्पन फीसदी एडिबल ऑयल भारत आयात करता है। बीते एक साल में पाम ऑयल में मुंबई में लैंडिंग प्राइस में चौवालीस फीसदी की कमी आई है। एक साल से पहले जहां कीमत एक हजार सात सौ इक्यानवे डॉलर टन था, तो घटकर अब एक हजार डॉलर टन हो गया है। क्रूड सोया और सनफ्लावर ऑयल के दामों में भी 50 से 55 फीसदी की कमी बीते एक साल में देखने को मिली है। आंकड़ों में स्पष्ट है कि खाने के तेल के दाम घटे हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में जितनी कमी आई है उनके मुताबिक दाम कम नहीं हुए हैं और इसीलिए सरकार ने कंपनियों को खुदरा बाजार में दाम घटाने को कहा है, जिससे आम लोगों को राहत मिल सके। Bureau report, GSTV.